जैसे जैसे भारत में पेट्रोल और डीजल का प्राइस बढ़ रहा है, वैसे ही लोग प्लान कर रहे हैं कि एक ऐसी गाड़ी ली जाए जिनमें उनको माइलेज अच्छा मिल जाए और वो उस गाड़ी को लॉन्ग टर्म तक भी चला सकें। तो आज मैं आपके लिए छह ऐसी गाड़ियाँ लेकर आया हूँ जो कि भारत में MILEAGE KING है। नंबर सिक्स पर आती है टाटा पंच। पंच एक माइक्रो एसयूवी है। यहाँ पर मैंने इस गाड़ी को लिस्ट में शामिल इसलिए किया है क्योंकि इस कार में माइलेज तो अच्छा मिल ही जाता है आपको। दूसरी बात यह है कि इसमें आपको फाइव स्टार की ग्लोबल एनकेप सेफ्टी रेटिंग मिल जाती है। तो अगर आपकी फैमिली के लिए आपको सेफ्टी फर्स्ट प्रायोरिटी रखनी है तो आप बिल्कुल टाटा पंच की तरफ भी जा सकते हो। छः लाख रुपए एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको nine point five two lakh rupees ex showroom का मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको यहाँ पर बहुत ही अच्छी मिल जाती है। तो आपको उनको लेकर रात में या फिर किसी भी चीज़ों में दिक्कत नहीं आने वाली है। कार में आपको 187 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है, सनरूफ आपको इसमें नहीं मिलता है। इंजन की बात करें तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शंस मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 85 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। 5 स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाला इंजन मिल जाता है और इस इंजन से आप तकरीबन 19 से 20 kmpl तक का माइलेज निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलता है 1.2 लीटर का सीएनजी और इस इंजन से आप तकरीबन 22 kmpl तक का माइलेज निकाल सकते हो। कार का जो इंटीरियर है वो भी स्पेशियस और कंफर्टेबल है, तो आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। फीचर्स में seven inch infotainment system with Apple CarPlay और Android Auto connectivity, T F T seven inch instrument cluster, four speakers, push start button, यहाँ पर आपको मिलता है auto climate control, height adjustable driver seat, leather steering wheel, auto fold O R V M, cooled glove box, ऐसी चीज़ें आपको अंदर फीचर्स में मिल जाती है। सेफ्टी के लिए 5 स्टार की global NCAP rating, dual airbags, reverse parking camera, auto headlamps, A B S, E B D, rear defogger, ISOFIX child seat और जैसे कि मैंने आपको बताया 5 स्टार की रेटिंग। तो इतना कुछ आपको इस कार में मिल जाता है। तो अगर आपका बजट कम है, आपको एक अच्छी मजबूत कार चाहिए अच्छे माइलेज के साथ में, तो आप टाटा पंच की तरफ जा सकते हो। नंबर 5 पर आती है Hyundai Venue। Venue का जब से नया फेसलिफ्ट भारतीय बाजार में आया है तब से इस कार ने मार्केट में तहलका सा मचा दिया है। 7.72 लाख रुपीस एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 13.18 लाख रुपीस एक्स शोरूम का मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी के अंदर ये कार आती है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको ए वन क्वालिटी की मिल जाती है। 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इस कार में मिल जाता है। कॉर्नरिंग लैंप, सनरूफ भी आपको इस कार में ऑफर किया जाता है और 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स आपको इस कार में टॉप मॉडल में मिल जाते हैं। वहीं बेस मॉडल में आपको 15 इंचेस के रिम व्हील मिलते हैं। कार के इंजन की बात करें तो कार में वैसे तो आपको 3 इंजन ऑप्शन मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर हम एक इंजन को हटा रहे हैं जो कि है 1 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल, क्योंकि ये पावरफुल इंजन है इसलिए आपको इसमें जो माइलेज है वो यहाँ पर कम मिलता है। वहीं दो इंजन की बात करें बचे हुए तो यहाँ पर मिलेगा 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 83 bhp की पावर और 115 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा।
ये वाला वेरिएंट आपको फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन में ही मिलने वाला है और इस पेट्रोल इंजन से आप तकरीबन 18 से 19 के तक का MILEAGE निकाल लोगे। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलेगा 1.5 लीटर का डीजल, तो किसी को डीजल की डिमांड है तो वो इस कार की तरफ जा सकता है। 100 bhp की पावर मिलेगी और 240 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और ये वाला जो वेरिएंट है ये सिर्फ आपको सिक्स स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन में ही मिलेगा और इस इंजन से आप तकरीबन 21 से 22 kmpl तक का MILEAGE निकाल लोगे। अब ये जो MILEAGE है वो इतना ज़्यादा इसलिए आएगा क्योंकि अगर आप कार को कांस्टेंट स्पीड पर राइड करोगे 60 टू 80 के बीच में तो ये इतना MILEAGE आपको निकाल कर दे देगी। बाकी कार का जो इंटीरियर है वो फीचर से भरा हुआ है और आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे, कोई भी दिक्कत आपको नहीं आने वाली है। कार के सेफ्टी फीचर्स में आपको डुअल फ्रंट एयरबैग्स मिलेंगे, ABS with EBD, brake assist, vehicle stability management, electronic stability control, hill start assist control, rear parking sensors, इतने सारे सेफ्टी फीचर्स भी आपको इस कार में मिल जाते हैं। तो अगर आपका बजट ज़्यादा है, आपको एक कंफर्टेबल कार चाहिए जिसमें आपको डीजल और पेट्रोल दोनों का ही ऑप्शन मिल जाए और एक अच्छा MILEAGE मिल जाए, तो आप आंख बंद करके Hyundai Venue की तरफ जा सकते हो। नंबर फोर पर आती है सुजुकी ब्रीजा। ब्रीजा भी एक सब फोर मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जिसको भारत में बहुत पसंद किया जाता है और देखा जाए तो सुजुकी की जो फैन फॉलोइंग है इंडिया में वो और दूसरे कार ब्रांड के मुकाबले ज़्यादा है। इस कार की प्राइसिंग चालू होती है 8.29 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 14.14 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो बेहद ही खूबसूरत है और इसमें आपको जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी प्राइस के हिसाब से बहुत ही शानदार मिल जाते हैं, तो आपको किसी भी चीज़ को लेकर प्रॉब्लम नहीं आएगी। बढ़िया क्वालिटी का मटेरियल यहाँ पर इस कार में यूज़ किया गया है। कार में आपको सनरूफ भी मिल जाता है, ऊपर आपको रूफ रेल्स मिलती है, 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पर मिल जाता है, ऑटो ORVM भी आपको इस कार में अवेलेबल कर दिए जाते हैं। बात कर लेते हैं कार के इंजन की, तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.5 लीटर का माइल्ड हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, लेकिन यहाँ पर जो मैनुअल ट्रांसमिशन है वहाँ से हाइब्रिड हटा दिया गया है। हाइब्रिड आपको सिर्फ ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में ही मिलने वाला है। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सिक्स स्पीड के ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाला वेरिएंट मिल जाएगा और इस इंजन से आप तकरीबन 19 से 22 के एम पी एल तक का MILEAGE निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलेगा 1.5 लीटर का सीएनजी, जिससे आप तकरीबन 25 के एम पी एल तक का MILEAGE निकाल लोगे। कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल है, तो आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। Touch screen infotainment system with Apple CarPlay और एंड्रॉइड ऑटो कनेक्टिविटी के साथ में Bluetooth connectivity, steering wheel mounted controls आपको मिल जाएगा। सेंटर में एमआईडी डिस्प्ले, इंस्ट्रूमेंट कंसोल में और analogue meter, auto climate control, power windows, keyless entry, ऐसे कुछ आपको कार में मिल जाते हैं। Heads up display, 360 degree camera, तो फीचर्स तो आपको प्राइस के हिसाब से ठीक ठाक मिल जाते हैं। सेफ्टी में आपको dual front airbags, ABS with EBD, brake assist, rear parking sensors, rear parking camera, तो इतने सारे सेफ्टी फीचर्स भी आपको इस कार में मिल जाते हैं। तो मैं कहूँ तो अगर आपको एक ज़्यादा MILEAGE वाली कार चाहिए और आपका बजट भी ठीक ठाक एक बैलेंस्ड बजट है, तो आप आंख बंद करके सुजुकी ब्रीजा की तरफ जा सकते हो।
नंबर थ्री पर आती है Hyundai i20। i20 एक फाइव सीटर हैचबैक कार है और इस कार का जो लुक्स है वो यहाँ पर लोगों को बहुत पसंद आता है और भारत में इस हैचबैक कार को बहुत पसंद किया जाता है। 7.46 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 11.88 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है। कार का लुक्स बहुत ही बढ़िया है और जो इलेक्ट्रिकल्स हैं वो भी आपको यहाँ पर प्राइस के हिसाब से बहुत ही शानदार इस कार में ऑफर करवा दिए जाते हैं। कार में आपको 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलते हैं और 190 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाएगा। कार के इंजन की बात करें तो यहाँ पर भी आपको तीन इंजन ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें कि एक इंजन को हम हटा रहे हैं जो कि है वन लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन, क्योंकि इस इंजन से आपको कम ही MILEAGE मिलता है, अराउंड 12 से 13 का ही मिलता है। अगर बात करें तो इस कार के दो बचे हुए इंजन की, तो यहाँ पर आपको मिलेगा 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 82 bhp की पावर और 115 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। और ये वाला जो वेरिएंट है वो आपको फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी ऑटोमेटिक के ट्रांसमिशन में मिल जाएगा और इस इंजन से आप तकरीबन 22 kmpl तक का MILEAGE निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन मिलेगा आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन, तो यहाँ पर अगर किसी को डीजल इंजन चाहिए तो वो इसको ले सकता है। 99 bhp की पावर और 240 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और ये वाला जो इंजन है वो आपको फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन में ही मिलेगा और इसमें आपको जो MILEAGE है वो आप तकरीबन 20 से 22 kmpl तक का निकाल सकते हो। कार का इंटीरियर देखें तो आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल होकर ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। Infotainment system, Bluetooth connectivity, steering wheel mounted controls, auto climate controls, power window, wireless phone charging, ऐसे फीचर्स आपको इंटीरियर मिल जाते हैं। सेफ्टी के लिए dual front airbags, ABS with EBD, brake assist, vehicle stability management, electronic stability control, hill start assist control, rear parking sensors, rear parking camera. यहाँ पर सेफ्टी फीचर्स को मैं यहाँ पर हाईलाइट इसलिए ज़्यादा कर रहा हूँ क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें हैं जो कि आज के टाइम में सबसे ज़्यादा देखी जाती है। तो दोस्तों मैं कहूँ तो अगर आपका बजट इतना है और आपको अपनी फैमिली के लिए एक अच्छी MILEAGE वाली कार चाहिए, एक मजबूत कार चाहिए, बढ़िया फीचर्स के साथ में, बढ़िया सेफ्टी फीचर्स के साथ में, तो आप Hyundai i20 को ले सकते हो। नंबर टू पर आती है सुजुकी बलेनो। ये भी एक फाइव सीटर हैचबैक कार है जिसको भारत में बहुत पसंद किया जाता है और हर महीने इस कार की कम से कम 10 से बारह हज़ार सेलिंग हो जाती है, जिससे आप ये पता लगा सकते हो कि लोग इस कार को बहुत पसंद करते हैं। 6.60 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से ये कार चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 9.88 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है। कार का जो लुक्स है वो थोड़ा बहुत यहाँ पर स्पोर्टी टाइप बनाया गया है, लेकिन देखने में सिंपल लगती है और सिंपल लुक्स में ही ये कार बहुत ही सुंदर दिखती है। कार के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं, उनकी जो वर्किंग है, जो परफॉर्मेंस है, जो विजिबिलिटी है, वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाती है। 170 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको यहाँ पर मिलता है। 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स ऑफर करवा दिए जाते हैं। इंजन की बात करें तो कार में आपको दो इंजन ऑप्शन मिलते हैं। पहला आपको मिलता है 1.2 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 82 bhp की पावर और 113 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है और इस इंजन से आप तकरीबन 22 के तक का MILEAGE निकाल सकते हो। वहीं दूसरा इंजन आपको यहाँ पर मिलता है 1.2 लीटर का सीएनजी, जिससे आप तकरीबन 25 के तक का MILEAGE निकाल सकते हो। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको सीवीटी का इसमें ऑप्शन मिल जाता है। कार का जो इंटीरियर है वो बहुत ही स्पेशियस और कंफर्टेबल है, तो आपको कंफर्ट को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। Touch screen infotainment system, Bluetooth connectivity, USB and aux input ports, steering wheel mounted controls, power windows, auto climate control, keyless entry, push start button, heads up display, 360 degree camera, ऐसे फीचर्स आपको मिल जाते हैं। सेफ्टी के लिए dual front airbags, ABS with EBD, brake assist, ISOFIX child seat, rear parking sensors, rear parking camera, तो ऐसी चीज़ें आपको यहाँ पर सेफ्टी के लिए भी मिल जाती है। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको एक कम बजट में अच्छी MILEAGE वाली कार चाहिए तो आप आंख बंद करके सुजुकी बलेनो की तरफ जा सकते हो। नंबर वन पर आती है वो कार जिसको उन लोगों के लिए बनाया गया है जिसका बजट और भी कम है और कम बजट में उनको अपनी पांच लोगों की फैमिली के लिए एक अच्छी MILEAGE वाली कार चाहिए। तो यहाँ पर नंबर वन पर आ जाती है मारुति ऑल्टो के टेन। ये जो कार है ये फाइव सीटर हैचबैक के अंदर आती है। 3.99 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम से ये गाड़ी चालू होती है और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको 5.84 लाख रुपीज़ एक्स शोरूम का मिल जाता है। दोस्तों इस कार का जो टॉप मॉडल है ना वो भी यहाँ पर आपको सिक्स लाख फोर्टी एट थाउजेंड का ऑन रोड मिल जाता है, वो भी ऑटोमेटिक में। तो वो भी आप ले सकते हो अगर आपको टॉप मॉडल इस कार का लेना है। कार का जो लुक्स है वो पहले के मुकाबले यहाँ पर एक्सचेंज किया गया है, मतलब नया किया गया है और अब ये कार बहुत ही बढ़िया दिखती है। कार के जो इलेक्ट्रिकल्स हैं उनकी जो विजिबिलिटी, जो परफॉर्मेंस है वो भी यहाँ पर आपको शानदार मिल जाती है। कार में आपको एक इंजन मिलता है जो कि है वन लीटर का पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 65 bhp की पावर और 89 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन में आपको ये वाला इंजन मिल जाता है और इससे आप तकरीबन 27 के एम पी एल तक का MILEAGE निकाल सकते हो। जी हाँ दोस्तों, 27 के एम पी एल तक का MILEAGE ये कार आपको निकाल कर दे देगी। कार में आपको इंटीरियर में बात करें तो आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। कीलेस एंट्री, इंफोटेनमेंट सिस्टम मिलेगा जिसमें आप एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो कनेक्टिविटी को यूज़ कर सकते हो और आप पांच लोग आराम से इस कार में ट्रैवल कर लोगे और सेफ्टी फीचर्स भी आपको इस कार में ठीक ठाक मिल जाते हैं। तो मैं कहूँ तो अगर आपका बजट कम है और आपको कम बजट में एक ज़्यादा MILEAGE वाली कार चाहिए तो आप ऑल्टो के टेन की तरफ भी जा सकते हो। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि इन छः कार्स में से आप कौन सी कार को अपनी फैमिली के लिए लेना पसंद करोगे जिनमें आपको बहुत ही बढ़िया MILEAGE दिखाई देता है। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.